काफ़ी अच्छा लगता है ना जब बच्चे फ़ोन करके एकदम खुश होते हैं, बोलते हैं कि सर सब आपका पढ़ाया वही आया, जो पढ़ाया था सब उसी में से फंसा। इवन मैंने गेस किया था इस बार कि मीन मोड मीडियन आ सकता है क्योंकि लास्ट ईयर CAT ने पूछ लिया था। कई लोगों ने मेरी बात नहीं मानी, लेकिन इस बार देखो आ गया। और मैंने अपने वीडियो कोर्स के क्रिएटर्स लेवल में वो कराया भी था, उसके काफ़ी क्वेश्चंस करा दिए थे। ठीक है, तो चलो इसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज आप लोग कट ऑफ का वेट कर रहे हो तो उसको बता देता हूँ, और काफ़ी खुश हो गए ना, है ना। चलो कट ऑफ सुन के हिलना मत, ठीक है। तो ध्यान से कुछ चीज़ें समझ लेना, ठीक। लाइक शॉर्ट आंसर में हम बात करें तो जैसा कि एक्सपेक्टेड था कि लास्ट ईयर बहुत टफ पूछ लिया था, वैसे टफ नहीं था लेकिन हाँ कट ऑफ के हिसाब से टफ था। तो इस बार उन्होंने शॉर्ट आंसर बहुत ईजी कर दिया, इवन एक सेट डाल दिया जिसमें मीडियन के ही आई थिंक क्वेश्चन थे, ठीक, तो वो भी डुएबल थे। तो शॉर्ट आंसर में मेरी मैक्सिमम जितने भी बच्चों से बात हो रही टॉपर्स टाइप के, है ना, उन्होंने टेन अप्रॉक्स तो क्वेश्चंस किए हैं, है ना। On an average eight to ten questions short answer में किए ही हैं। अच्छा, अब एमसीक्यू की बात करें, कट ऑफ थोड़ी देर से बता दूंगा, ठीक है। एमसीक्यू की बात करें तो डीए का जो सेट था, डीआई का सेट बोल लो, जो भी था वो, तो मेरा पर्सनल एनालिसिस है कि जिन बच्चों से मुझे उम्मीद थी कि इनकी अच्छी रैंक आएगी, उन लोगों ने तो उसको सॉल्व किया है, और जो on an average above average थे उन लोगों ने उसको सॉल्व नहीं किया। लेकिन जब मेरी डिटेल में बात हुई तो मुझे इतना समझ में आया कि जिन्होंने डीए का सेट किया है और जिन्होंने डीआई का सेट नहीं किया है उसमें बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, क्योंकि ओवरऑल अटेम्प्ट अप्रॉक्सीमेटली मेरा जो अभी तक एनालिसिस है ऑन एन एवरेज फिफ्टीन क्वेश्चंस ही बच्चों ने किए हैं, है ना। तो फिफ्टीन, इलेवन टू फिफ्टीन इसमें भी किए हैं, यानी बिलो एवरेज और ये अबव एवरेज, तो इलेवन टू फिफ्टीन की एक रेंज आई। हाँ, जिन लोगों ने जे डबल ई की प्रिपरेशन अच्छे से की थी उन्होंने फिफ्टीन प्लस भी कुछ ही बच्चों ने किए हैं जिन्होंने फिफ्टीन प्लस अटेम्प्ट किए। सिमिलरली शॉर्ट आंसर में भी ट्वेल्व टू, इवन एक बच्चे ने तो अभी बात हुई फोर्टीन क्वेश्चंस भी किए शॉर्ट आंसर में, ठीक है। तो शॉर्ट आंसर में फोर्टीन भी, एक में वो डाउट है लेकिन फोर्टीन उसके करेक्ट हैं और मुझे लगता है कि हो सकता है करेक्ट हो, बाकी आंसर की में पता चलेगा। और एमसीक्यू में भी फिफ्टीन प्लस करेक्ट है, लेकिन अभी कट ऑफ यहाँ से डिसाइड नहीं होगा, क्योंकि मैं क्या होता है जब कट ऑफ डिसाइड करता हूँ तो जिन बच्चों से बहुत ज़्यादा उम्मीद रहती है सिर्फ उनसे बात करके आपको कट ऑफ का एक आइडिया दे देता हूँ। और प्लस पॉइंट बताऊँ, मेरे अभी तक जितने भी कट ऑफ में आई एम इंदौर से रिलेटेड बताता हूँ, लास्ट ईयर सिर्फ शॉर्ट आंसर में एक गड़बड़ हुई थी, वो सही नहीं, बाकी सारे सही रहते हैं। और इस बार तो मैं गारंटी से बोल रहा हूँ शॉर्ट आंसर का भी जो मैं कट ऑफ बताऊंगा वो सही जाने वाला है, ठीक है। और वी ए मोर और लेस लास्ट ईयर के जैसी ही थी, सबने थर्टी फोर अप्रॉक्स अटेम्प्ट सब लोग बता रहे हैं।
है ना। कुछ के 34 से कम भी हैं, 34 से ज़्यादा भी, ऑन एन एवरेज 34 एक निकल के आया है, ठीक। अब बात करते हैं ये 100% एक्यूरेसी के साथ जो बच्चे खुद से बोल रहे हैं, अब इसमें कुछ गलत कुछ सही भी होंगे, ठीक है। अब देखो ये पिछले कुछ सालों का शॉर्ट आंसर क्वांट के कट ऑफ दिया गया है, है ना। अच्छा, ये 60 क्वेश्चंस पिछले 2 साल से ही आ रहे थे, ये थर्ड ईयर था, तो हम बात करें तो पहले 20 था, फिर 12 आया जनरल कैटेगरी में। इस बार मैं गारंटी से बोल रहा हूँ, इस बार ये जो कट ऑफ जाएगा, ठीक है, इस बार ये 24 मार्क्स के आसपास जाएगा, या तो 20 जाएगा या 24। 20 से कम मुझे नहीं लगता जनरल कैटेगरी के लिए जाएगा, तो 20 से 24 मार्क्स इस बार कट ऑफ रहेगा। एनसीओबीसी के लिए ये कट ऑफ जो रहेगा ये मेरे ख्याल से 12 मार्क्स अप्रॉक्स रहेगा, है ना, 12 या 16 भी रह सकता है। एससी के लिए ये 8 मार्क्स रहेगा, एसटी के लिए 4 या 8 हो सकता है, ये 8 या 12, ठीक है। पीडब्ल्यूडी के लिए भी 4 या 8 आप मान लो, और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 8 या 12 मान लो, ठीक है। मेरे ख्याल से ये कट ऑफ रहेंगे शॉर्ट आंसर में, ठीक है। चलो अब एमसीक्यू की बात कर लेता हूँ। एमसीक्यू इस बार अभी जितनी भी बात हो रही है बच्चों से, थोड़ा सा उनको डीआई टफ लगा, और इन्होंने इस बार क्या किया, देखो इस बार एमसीक्यू को टफ कर दिया, ठीक है। तो एमसीक्यू में जो मुझे जनरल कैटेगरी के लिए कट ऑफ लग रहा है, ये मुझे लगता है कि 30 अप्रॉक्स मार्क्स जाएगा, 30 to max to max 35 ले लो, 30 टू 35 जाएगा। सिमिलरली एनसीओबीसी की बात करें, है ना, तो इसमें जाएगा इनका लास्ट 30, इस बार इनका जाएगा 20 टू 24 के आसपास ले लो, है ना, मिनिमम 20, इवन 18 भी जा सकता है, ठीक है। एससी कैटेगरी के लिए मेरे ख्याल से ये कट ऑफ जाना चाहिए 12 टू 13 मार्क्स। एसटी कैटेगरी के लिए वही 8 टू 9 मार्क्स या इवन 5 मार्क्स भी जा सकता है, ठीक है, 5 या 4 मार्क्स भी जा सकता है, ठीक है। पीडब्ल्यूडी के लिए यही 4 टू 6 मार्क्स, और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए यही जो कट ऑफ है ये 20 टू 24 मार्क्स जाना चाहिए, ठीक है, इससे कम भी जा सकते हैं, ठीक। और देखना गारंटीड बोल रहा हूँ, यही कट ऑफ जाने वाले हैं, ठीक है। वर्बल एबिलिटी की हम बात करें तो वर्बल एबिलिटी में इस बार आरसी तो आसान थे, लेकिन बाकी पार्ट थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था। तो मेरा मानना है वर्बल का कट ऑफ इस बार 120 के आसपास जनरल कैटेगरी के लिए रहेगा, ठीक है। 85 अप्रॉक्स एनसीओबीसी के लिए रहेगा, ठीक है। एससी कैटेगरी के लिए यही कट ऑफ 65 अप्रॉक्स रहेगा, एसटी कैटेगरी के लिए 40 अप्रॉक्स रहेगा, पीडब्ल्यूडी के लिए भी 40 अप्रॉक्स रहेगा और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 95 अप्रॉक्स रहेगा, ठीक है। अप्रॉक्स मतलब थोड़ा प्लस माइनस फोर इसमें कर लेना, ठीक है। तो मेरे को लगता है ये ये कट ऑफ जाने चाहिए। और अभी काफ़ी बच्चों से जो बात हुई है तो मुझे लग रहा है बहुत सारे बच्चे इस बार 270 प्लस स्कोर भी करने वाले हैं, जो टॉपर बच्चे होंगे, जिनकी फर्स्ट रैंक करीब आएगी, है ना। क्योंकि अभी अभी मेरी बातों में दो तीन बच्चे तो ऐसे मिल गए मुझे जिनके 250 प्लस इजीली आ जाएंगे, ठीक है। तो अब बाकी देखते हैं, बाकी हाँ कमेंट सेक्शन में आप अपना बताना कि आपका कैसा गया, और जो भी गाइडेंस चाहिए, आप डिमोटिवेट हो रहे हो या मोटिवेट, या जो भी आपको गाइडेंस चाहिए, हमने फ्री में अभी चालू करके रखा है हमारी वेबसाइट cat I P mat dot com पे चैट सर्विस। तो आपका जिस भी सेक्शन में जो स्कोर आ रहा है इसमें आप बताना, 24 आवर्स के अंदर आपको रिप्लाई कर देंगे, या कमेंट सेक्शन में भी आप पूछ सकते हो। तो आप सभी को ऑल द बेस्ट.